आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान दिल्ली NCR में सर्दी का सितम बढ़ने लगा है दिल्ली में रविवार को इस सीजन में नियूंतम तापमान सबसे कम दर्च किया गया नियूंतम तापमान सामानने से 2 डिगरी कम रहते वे 6.4 डिगरी सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया वहीं अधिकतम तापमान 23.9 डिगरी सेल्सियस दर्च किया गया मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में पारा और नीचे गिरने का अनुमान जाहिर किया है मौसम विभाग के अनुसार आज यानी सोमवार को भी मौसम इसी तरह कर रहेगा आंशिक रूप से बादल भी छाय रहेंगे और हलका कोहरा भी रहने का अनुमान है दिल्ली में आज अधिक्तम तापमान 24 और नियुनतम तापमान 8 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है इस हफते के अंद तक अधिक्तम तापमान में 3 और नियुनतम तापमान में 1-2 डिगरी सेल्सियस की कमी आने की संभावना है जबकि 13 से 16 दिसम्बर तक हलका कोहरा भी चाया रहेगा लेकिन उसके बाग कोहरा का जाद अप्रोको देखने को मिलेगा मौसमी भाग के अनुसार दिसम्बर से लेकर फरवरी तक दिल्ली NCR समेथ पूरे उतर भारत में जोड़ार ठंड पढ़ने का अनुमान है इस दौरान ठंड और नियूंतम तापमान के पिछले कई सालों के रिकॉर्ड भी तूट सकते है वही नौईडा में आज अधिकतम तापमान 22.96 डिगरी सेल्सियस और नियूंतम तापमान 14.9 डिगरी सेल्सियस रहने का अनुमान है इस हफते में अधिकतम तापमान 20.91 और नियूंतम तापमान 12.93 डिगरी सेल्सियस तक पहुंचने की उमीद है इस पूरे हफते मौसम साफ रहेगा और धूप निकल लेने की भी संभावना है दूसरी तरफ गूरु ग्राम में आज अधिकतम तापमान 21 और नियूंतम तापमान 09 डिगरी सेल्सियस तक पहुंचने की उमीद है आज बादल चाय रहने की संभावना है इसके बाद पोरे हफते मौसम साफ रहने का अनुमान है दिल्ली में फिलाल प्रोदूशन के स्थर में बहुत सुधार नहीं दिख रहा है सफर के अनुसार दिल्ली का एर क्वालिटी इंडेक्स जिसे AQI भी कहते है आज यानि की 13 दिसंबर को 308 दर्च किया गया वही नौया की वायू गुडवत्ता सुंचकाग को भी बहुत खराब बताया गया है और यह 340 रिकॉर्ड किया गया इसके अलावा गुरुग्राम में वायू गुडवत्ता सुंचकाग 307 रहा है दिल्ली NCR में इस पूरे हफ़ते वायू गुडवत्ता सुंचकाग भी बहुत खराब स्तर पर 300 के आसपास रहने की संभावना जताई गई है व्यू रिपोर्ट, बाकेट टाइम्स, टीवी झाल गुड़त्ता सुंचकाग रहा है